दोस्तों, इंटरनेट के जमाने में बहुत सारी चीजे हैं जो लोगों ने समझी हैं, अपनाई हैं और उनके साथ आगे बढ़ रहे हैं इंटरनेट आज आपको हर चगा मिल जाएगा, आप रेल विस्टेशन जाते हैं, वहाँ आपको इंटरनेट की सुविदा मिल जाती है, तमाम घरों में इंटरनेट है और जब से ये ऑनलाइन की चीजें शुरू ही हैं करोना के दुरान, तो लगबग हर घर में आपको इंटर कि ब्लॉगर कैसे बनते हैं, ब्लॉगिंग से कैसे आप बिजनस एस्टेबलिश कर सकते हैं, तो इस वीडियो को अंतक देखकर आपको समझ में आ जाएगा, वीडियो को अंतक देखीगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजे, डाल आइकन का बटन जरूर तबाईए, इसमें अपना कंटेंट लिखने से लेकर उसे प्रकाशित करना और लोगों से शेयर करना शामिल है, ब्लॉगिंग क्यों शुरू करनी चाहिए, अगर आपको लिखने का शौक है या फिर आपको अपने विचारों को लोगों से बांटने का शौक है, और आपको लगता है कि लोग अपने विचारों को रूची से पढ़ेंगे, तो आपको ब्लॉगिंग जरूर करनी चाहिए, या फिर आपको लगता है कि किसी प्रड़क्ट के बारे में आप लोगों को बता सकते हैं, उन्हें उसे खरीदना ना खरीदने की सलाह दे सकते हैं, तो आपको ब्लॉगि देना चाहते हैं और कुछ बताना चाहते हैं, आपको अपने ब्लॉग को बस एक बार प्रचलित करना है, उसके बाद लोग खुद आपको ढूंदते हुए आएंगे और आपके लिक को पढ़ेंगे, और इससे ही आपके पैसे बनेंगे, एटसेंस के जरीए आपको अपनी क पतिशत लोग ऐसे होते हैं, जो कुछ भी सामान खरीदने से पहले इंटरनेट पर उसके बारे में पढ़ते हैं, जानकारी लेते हैं, इसलिए ब्लॉगिंग आजकल काफी जादा बढ़ गई है, कैसे शुरू करें ब्लॉगिंग, सबसे पहले तो ब्लॉगिंग शुरू कर करने की ज़रूरत नहीं है, आपको बस इंटरनेट की मदद से यह सब जानकारी हासिल करनी है, ऑनलाइन आर्टिकल पढ़िए या फिर वीडियो देखिए, तो अगर आप इसे शुरू करने की सोच रहे हैं, तो आपको और क्या क्या करना होगा ये भी जान लीजिए, सबसे जादा आपकी टागिट ओडियन्स होगी, उतना ही आपका ब्लॉग लोग प्रिये हो सकता है, साथी ये कोशिश हमेशा करते रहे हैं कि आपके ब्लॉग कोई प्रायोजिक मिल जाए, ब्लॉगिंग प्लैटफॉर्म का चुनाव करें, अब आपको ये देखना है कि कहां और कि लिए आपको कम से कम 8000 उपए खर्च करने पड़ सकते हैं, खुद का डोमेन और वबसाइट बनाने में आपको पैसा लगाना पड़ता है, सेल्फ होस्टिट वर्डप्रेस ब्लॉगिंग नई ब्लॉगर्स के लिए एक दम सही विकल्प है, टॉपिक के हिसाब से अपने डोमेन का चुनाफ करें, डोमेन का मतलब है आपकी वेबसाइट या ब्लॉग का क्या नाम हो, या आपको चुना बहुत ज़रूरी है, आप जिस नाम से अपने ब्लॉग को ऑनलाइन फेमस बनाना चाहते हैं, वो ही आपके डोमेन का नाम होना चाहिए, आपको टॉपिक क्य नाम हेल्थ से मिलता जूलता सही रहेगा, ब्यूटी, लॉप, बिजनस आधी का नाम होना चाहिए, GoDaddy और BigRock डोमेन बेशने वाली कमपनियां है, आपको ये कमपनियां होस्टिंग के साथ साथ डोमेन फ्री में देती है, अब आपको ये जानना है कि आपको लिखना कैसे है और आपको इसका प्रोमोशन कैसे करना है, डोमेन का काम पूरा हो जाने के बाद आपको अपना कंटेंट लिखना है और देखा जाए तो ये सबसे इंपोर्टेंट काम है, क्योंकि ये वो विचार है जो आपकी लिखाई के जर्ये लोगों तक पहुँचेगा जिने पढ़ने के बाद लोग आप से जोड़ जाएंगे सबसे पहले तो आपको ये ध्यान में रखना है कि आप जो भी लिखें वो पूरी तरह से ओरिजिनल होना चाहिए किसी का लिखा हुआ या चुराया हुआ ना हो अगर आप ऐसा करते हैं तो आपकी चोरी पकड़ी जाएगी और फिर हो सकता है कि आपका ब्लॉग बंद कर दिया जाए कंटेंट ही आपका सब कुछ है इसलिए कोशिष करें कि कंटेंट को बहतेर बनाएं लोगों से जोडने लाइक बनाए कुद को बहतेर बनाने प्लोग को अपने ब्लॉग से चोड़ें आप से मिलते चुलते ले क्लिकने वालों को भी संपर्क करते रहें उनके कमेंट बॉक्स में अपने लेक का लिंक पोस्ट करें और लोगों से उसे पढ़ने की रिक्वेस्ट करें सोशल मीजिया आदी की मतद से पेड एड चलवाएं ये सब करने से आपके ब्लॉग की रेंज बढ़ेगी और जादा लोग आपकी तरफ आकरशित होंगे अब आपको बताते हैं कि कैसे मिलते हैं ब्लॉगिंग के पैसे ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि जैसे ही आपने ब्लॉगिंग करना शुरू किया आपको पैसा मिलना शुरू हो जाएगा आपको थोड़ा सा धहरे रखना पड़ेगा पैसे का सीधा रिष्टा लोगों से है जितने लोग आपके ब्लॉग से पढ़ते हैं उसी इसाप से आपकी आमदनी हो सकेगी तो सिर्फ लिखना ही आपका टागेट नहीं होना चाहिए बलकि उसे लोगों तक पहुँचाना भी आपको आना चाहिए ब्लॉगिंग की भाशा में बोले तो जितना ट्राफिक होगा उतनी ही आपकी कमाई होगी ट्राफिक का मतलब है कितने लोगों ने आपके लेक के लिंक को क्लिक किया कितनों ने पूरा पड़ा यह सब इसलिए बलॉगिंग शुरू करने के बाद तीन से चार महीने तक तो पैसों के बारे में सूचना बेकार है जैसे ही आपके बलॉग का एक भी लेक हिट हो जाता है वैसी आपके बागी बलॉग पर भी ट्राफिक आना शुरू हो जाएगा और आपको पैसे भी बिलना शुरू हो जाएंगे याद रखिएगा बलॉग बिजनस में ट्राफिक ही सब कुछ है तो देखा आपने कि किस तां से ब्लॉगिंग का बिजनस आपको रातो रात घर बैठे बिठाए आपको बहुत जादा उंचाईया जो है वह आप छू सकते हैं और इसमें कुछ जादा करना भी नहीं है आपको कुछ जादा सेटप भी नहीं लगाना है तो आप इस बिजनस को घर पर बैठके शुरू कर सकते हैं अगर आप चौब भी कर रहे हैं तो इसके साथ भी प्यारलानी आप इस बिजनस को चला सकते हैं इसके लाबर कोई भी dow